निर्माण शीर्ष M M G S Y N D B योजना अंतर्गत रायबेर पीडब्ल्यूडी रोड से पोखरिया पोखरिया तक के नाम से प्राकलन के अनुसार कार्य कराया गया है।
मा, माननीय सदस्य, ऐसा ऐसा आचरण न करें कि बाध्य होकर मुझे कार्रवाई करनी पड़े।
जो पांच जो पंचवर्षीय अनुरक्षण अवधि अंतर्गत है। पंचीय।
चौदह संवेदकों द्वारा भाग लिया गया था, जिसमें एक संवेदक द्वारा तकनीकी निविदा को अमान्य कर दिया गया था।
माननीय सदस्यगण, आप ऐसा आचरण न करें, अन्यथा आसन को कार्रवाई करना पड़ेगा।
शेष तेरह संवेदकों को वित्तीय निविदा में से एक संवेदक निविदा के अनुचित अनुसूचित दर पर।
आप आसन को कार्रवाई करने के लिए आप जो है इस तरह के कार्य न करें।
की जाए, इन पर उचित कार्रवाई की जाए। यह शोभनीय आचरण कर रहे हैं अध्यक्ष महोदय, यह शोभनीय कार्य कर रहे हैं।
अब सभा की बैठक बृहस्पतिवार दिनांक 13 जुलाई 2023 को 11 बजे पूर्वाह्न तक के लिए स्थगित की जाती है। हल्ला करते रही, हल्ला करते रही।
मानसून सत्र का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन में सदन के अंदर हंगामा हो रहा है। भाजपा के तमाम विधायक कुर्सी और टेबल पटक रहे हैं, सदन के अंदर पोस्टर लेकर गए हुए हैं, नीतीश कुमार मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं और सदन के अध्यक्ष कह रहे हैं कि ये बिल्कुल गलत है, आप ये बिल्कुल सही नहीं कर रहे हैं, सदन को चलने दीजिए, आपकी क्षेत्र की जनता आपको यहाँ पर अपनी समस्या बताने के लिए भेजी है, लेकिन आप लोग क्या कर रहे हैं, कुर्सी और टेबल पटक रहे हैं। और भाजपा के तमाम नेता कह रहे हैं कि गुंडागर्दी नहीं चलेगी, तेजस्वी यादव से इस्तीफा लीजिए। और अब तेजस्वी यादव जब जवाब दे रहे थे, अख्तरुल इमाम के द्वारा पूछा गया जवाब सवाल था कि सड़क क्यों नहीं बन रहा है मेरे क्षेत्र में, मेरे क्षेत्र के सड़कों की समस्या जो है वो जल्द से जल्द उसका निदान किया जाए, और उसी का जवाब तेजस्वी यादव दे रहे थे और उसी दरमियान उनके ऊपर कुर्सी दे मारी गई, लेकिन मार्शल ने कुर्सी को कैच करके कुर्सी को अलग कर दिया, वहां से हटा दिया। लेकिन फिर भी भाजपा के तमाम विधायक कुर्सी और टेबल पटक रहे हैं, अध्यक्ष को कह रहे हैं कि ये मनमानी नहीं चलेगी। तस्वीर आप देखिए किस तरीके से कुर्सी बेल में रखी गई कुर्सी को उठाकर फेंका जा रहा है, कुर्सी और टेबल पटकी जा रही है। भाजपा के तमाम विधायक जो हैं वो बात सुन नहीं रहे हैं, मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं और अध्यक्ष बार-बार समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि कम से कम मेरा बात नहीं सुनिएगा तो नेता प्रतिपक्ष का बात सुन लीजिए, लेकिन भाजपा के तमाम नेता जो है वो नेता प्रतिपक्ष की बात सुनने को तैयार नहीं है। विधायक कह रहे हैं कि हम ये सदन जो है वो नहीं चलने देंगे, तानाशाही नहीं चलेगी। अध्यक्ष पूछ रहे हैं किस तरह की तानाशाही हो रही वही बता दीजिए, तो BJP के विधायक कहते हैं कि हम नहीं जानते हैं लेकिन तानाशाही नहीं चलेगी और तेजस्वी यादव से इस्तीफा ले लीजिए क्योंकि ये सरकार जो है वो तानाशाही रवैया अपना रही है, हर चीजों में तानाशाही अपना रही है और वही कर रही है। लेकिन अब नेता प्रतिपक्ष की बात भी सदन के अंदर भाजपा के नेता नहीं सुन रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं कि बैठ जाइए, बातों को करने दीजिए, लेकिन वो तो कुर्सी और टेबल पटकने में लगे हुए हैं। अध्यक्ष बार बार समझा रहे हैं कि आज तीसरा दिन है, मानसून सत्र बहुत छोटा है, चलने दीजिए, अपने क्षेत्र की समस्याओं को सुनाइए। लेकिन विधायक कह रहे हैं कि बिल्कुल नहीं, हम सदन को चलने ही नहीं देंगे। और पहले दिन जिस तरीके से हंगामा हुआ, दूसरे दिन जिस तरीके से हंगामा हुआ, आज तीसरे दिन उसी तरीके से हंगामा हो रहा है। सदन के अंदर खूब नारे लगाए जा रहे हैं, मुर्दाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं, कुर्सी और टेबल पटके जा रहे हैं। और अब भाजपा के नेता कह रहे हैं कि सदन को स्थगित कर दीजिए, हम सदन नहीं चलने देंगे। अध्यक्ष कह रहे हैं कि अगर आपको जाना है तो आप चले जाइए, सदन आज स्थगित नहीं होगा। सरकार से जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं वो लोग यहां पर बैठे, सरकार से सवाल पूछे। सरकार अपना जवाब लेकर बैठी हुई है और पूरा जवाब दे रही है। हंड्रेड परसेंट सरकार के तरफ से जवाब आया है और ये ऐसा पहली बार हुआ है कि सरकार सभी सवालों के जवाब जो है वो लेकर बैठी हुई है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष जो है वो सुनना नहीं चाह रहे हैं, वो विरोध कर रहे हैं। और उसके बाद अब सदन के अंदर खूब हंगामा हो रहा है। और अब देखने वाली बात यह है कि जिस तरीके से तेजस्वी यादव पर कुर्सी फेंकी गई, क्या उसको लेकर भी हंगामा होगा? क्या राजद के विधायक उसको लेकर सदन के बाहर हंगामा करेंगे या फिर राजद के विधायक सदन के अंदर सवाल करेंगे कि आखिर इस पर अध्यक्ष जो है वो क्या एक्शन लेते हैं? बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।